सरकार होश में आओ। होश में आओ होश में आओ। पत्रकारों पर हमले करना बंद करो। बंद करो बंद करो। पत्रकारों पर हमले करना बंद करो। बंद करो बंद करो। जनतंत्र पर हमले करना बंद करो। बंद करो बंद करो। के प्रबीर पुरकायस्थ को रिहा करो। रिहा करो रिहा करो। अमित चक्रवर्ती को रिहा करो। रिहा करो रिहा करो।
न्यूज़ क्लिक तथा अन्य पत्रकारों की गिरफ्तारी एवं लैपटॉप, मोबाइल और कैमरे छीनने के विरुद्ध बेतिया में नागरिक मंच का प्रतिवाद मार्च। न्यूज़ नाइन टाइम्स बेतिया से आशुतोष कुमार बर्नवाल की ब्यूरो रिपोर्ट। न्यूज़ क्लिक के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ तथा प्रशासक अमित चक्रवर्ती की यूएपीए कानून में गिरफ्तारी, न्यूज़ क्लिक के कार्यालय में तालाबंदी तथा पत्रकारों को प्रताड़ित करने, उनके लैपटॉप, मोबाइल फोन तथा कैमरे को छीन लेने की घटनाओं को भारतीय लोकतंत्र में अब तक की सबसे बड़ी घटना मानी जा रही है। इसके पूर्व बी बी सी, दैनिक भास्कर, भारत समाचार, न्यूज लॉन्ड्री, द वायर, द कश्मीर वाला आदि को भी जानबूझकर कुचलने का काम किया है। केंद्र सरकार ने मीडिया को अपने दलगत तथा विचारधारात्मक स्वार्थ के लिए अपने भोंपू में तब्दील करने की कोशिश की है और इसके लिए सरकारी पूंजीपतियों द्वारा मीडिया संगठनों के अधिग्रहण को आसान बनाया है। केंद्र सरकार की दमनकारी कार्रवाइयां मुख्य रूप से सरकार के विरुद्ध उठने वाले आवाज, मीडिया संस्थानों तथा पत्रकारों के खिलाफ होती है, जो सत्ता के सामने सच बोलते हैं। विडंबना यह है कि जब हम देश में नफरत तथा विभाजनकारी ताकतों तथा भड़काने वाले पत्रकारों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग करते हैं तो केंद्र सरकार को उस समय लकवा मार जाता है। राष्ट्रीय हित में केंद्र सरकार के लिए वही मुनासिब होगा कि राष्ट्रहित पर ध्यान दे, न कि अपनी विफलताओं को छिपाने के लिए लोगों का ध्यान मुद्दे से हटाने के लिए मीडिया को निशाना बनाना बंद करे। ज्ञातव्य है कि यूएपीए कानून आतंकवादी गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए लाया गया था, जिसका इस्तेमाल कोरेगांव से न्यूज़ क्लिक तक केंद्र सरकार की जन विरोधी कार्रवाइयों के विरुद्ध बोलने वाले पत्रकारों या स्वतंत्र विचार रखने वाले आम लोगों के ऊपर इसका नाजायज इस्तेमाल हो रहा है, जबकि यह कानून आतंकवाद के खिलाफ बना था। पश्चिमी चंपारण के जिला मुख्यालय बेतिया में शनिवार को नागरिक मंच द्वारा प्रतिवाद मार्च निकाला गया। प्रतिवाद मार्च सरकार की कार्रवाई की तीव्र भर्त्सना करती है तथा पत्रकारों और स्वतंत्र विचार रखने वाले सामाजिक कार्यकर्ताओं के विरुद्ध यूएपीए जैसे आतंकवादी कानून को अविलंब वापस कर पत्रकारों को रिहा करने तथा न्यूज़ क्लिक के कार्यालय को खोलने की मांग करती है।
प्रतिवाद मार्च में शमसूल हक, पंकज, मोहम्मद शकील, प्रभुराज नारायण राव, अमानुल हक, आशुतोष बर्नवाल, डॉक्टर एजाज अहमद, सैयद फैज़ अहमद, एडवोकेट मोहन सिंह, अतुल कुमार, राजकुमार, प्रभुनाथ गुप्ता, मोहम्मद हनीफ, शंकर कुमार राव, वी के नरूला, नीरज बर्नवाल, राणा प्रसाद, ज़फ़र इमाम, साहबुद्दीन और अक्षय कुमार आदि शामिल थे। न्यूज़ नाइन टाइम्स।